इस साइड में जो महिलाओं के लिए टोईलेट बना हुआ है और आप यहां का अगर हाल देखोगे तो यह उससे भी ज्यादा बदतर है कि आरे मेरा संबंपाट मत नजाटू तू मन नजाटू वो हाल जुझनू का हो रहा है नेता और अधिकारी मिलके लूटने में लगे हुए है कोई बोलने वाला अच्वेसिन जिसमें दारू के पव्वे डाले हुए है डखकन दारू की पव्वे और लोगों ने पान खा खा नमस्कार दोस्तों मैं विक्रम आप देख रहे हैं रंगिलो जुझनू अभी मौझूदू जुझनू के बस इस्टेंड पे जो प्राइवेट बस इस्टेंड है जहां से ग्रामीन एरिये से लोग आते हैं सहर में और यहीं से बसों में बाटकर अपने गाओं की तरफ पड़ेगी तो उसके लिए सोचाले यहां बना हुआ है लेकि इस सोचाले को मैं आपको दिखाओं उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि जुझनू नगर परिसत सवस्ता सर्वेक्षण में पूरे परदेश बर में निचले पाइदान पर है निचे से द देखोगे तब आपको पता चलेगा चलो मैं दिखाता हूं आपको अंदर से की सोचाले के आज हालात कैसे हैं कहने को तो लोगों की सुविदाओं के लिए यहां पर टोईलेट सारवजनिक बना दिया गया लेकिन यहां जब आप अंदर गुसोगे तो आपको पता चलेगा कि जो सामने टोइलेट के लिए जो वेवस्ताई लगी वी थी सब को तोड़ ताड़ के और गंदगी फैला के ऐसे हालात यहां कर रहे हैं कि आम आदमी का तो यहां गुस्तना ही दूबर हो जाएगा यहां पर वास बेसिन लगा हुआ है आप देखोगे वास बेसिन जिसमें दारू के पव्वे डाले हुए है डखकन दारू के पव्वे और लोगों ने पान खा खागे थूक थूके इसके हालात ऐसे कर दिया हैं जैसे कोई कचरा पातरो पूरे ही पूरे इस सोचाले के हालात ऐसे हैं यहां आप देखोगे कि एक यह होल है पीज में जो बना हुआ है यहां पर जो आप इस्तिती देखोगे कि यह क्या हाल यहां का बना रखा है आपको किसी भी अंगल से अगर यह लग रहा होगी ये एक सारवजनिक सोचाले है जिसे कोई यूज कर सकता है तो आप कमेंट करके जरूर बताइए ऐसे जो हालात हैं ये इस साइड में जो महिलाओं के लिए टोईलेट बना हुआ है और आप यहां का अगर हाल देखोगे तो ये उससे भी ज्यादा बदतर है ये जो टोईलेट बने हुए हैं उनके हालात देखे नहीं जा रहे और इतनी बदबू का महोल यहां है कि आप समझभा होगे कि यहां अगर कोई ने यूज करने के लिए अंदर घुज जाए तो उसके हालात कैसे हो जाएंगे ऐसे हालात में हम उम्मीद ये करते हैं कि जुझनू नगर परिसद परसासन है या जुझनू जो सहर है उसका नगर परिसद का बोर्ड है वो सवस्ता सरवेक्षन में पहला नंबर हासिल करे ले कैसे करेगा और ये सब हो क्यों रहा है क्योंकि नेता और अधिकारी दोनों आपस में मिलके इस पूरे जिले भर की जन्ता को लूटने में लगे हुए हैं ये जो हमारे बड़े बुजुर कहाद करते थे कि आरे मेरा संपमपाट मतनचाटू तू मनचाटू वो हाल जुझनू का हो रहा है नेता और अधिकारी मिलके लूटने में लगे हुए हैं कोई बोलने वाला है नहीं और हालात यहाँ है अब भी हमने थोड़ी देर पहले देखा कि जो दिवार है टोइलेट यूज करने के लिए जहां भार लोग पे साब करने के लिए मजबूर थे उन्हें वहाँ जाना पढ़ रहा है यहाँ पे यह सुईदा होने के बाद जो सोचाले बना हुआ है यह लोगों के टेक्स के पैसों से बना है तो बिमारियां फैल जाएंगी इसको यूज करने की बजाए ऐसे आलात है अभी आप सामने भी देखोगे कि अगर यहीं यह टोईलेट जो है वो अगर सही होता तो किसी को जरुरत नहीं पड़ती कि वो बाहर कहीं कोई दिवार गिली करता फिरे अब करेंगे नहीं तो जाए कहां कि यह तो ऐसी चीज है कि आपको पिसाब अगर आपको लगी है तो करना ही पड़ेगा और यहां अगर सुईदा नहीं है तो बाहर कहीं ना कहीं जाडियां आपको ढूंडनी पड़ेंगे ऐसे हालात जुन जुनु के हैं आप समझ में नहीं आता कि आखिर नगर परिस परिकनिक सोचाले हैं जिन पर ताला लगा पड़ा है अगर वहां जाओगे तो आपको ताला दिखाई देगा खुले ही नहीं है यह कम से कम खुला तो है